अध्याय आठ, गाँव, शहर और व्यापार। लोहार की दुकान पर प्रभाकर प्रभाकर लोहार, लोहारों को काम करते देख रहा था। एक छोटी सी बेंच पर कुल्हाड़ी और हंसिया जैसे कुछ औजार बेचने के लिए रखे थे। दूसरी ओर भट्टी जल रही थी। औजार बनाने के लिए दो लोग लोहे की एक छड़ को गर्म कर उसे पीट रहे थे। प्रभाकर को यह यह सब बड़ा मज़ेदार लग रहा था। लोहे के औजारों की खेती। लोहे का प्रयोग आज एक आम बात है। लोहे की चीज़ें हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बन गई है। इस उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग तीन हज़ार साल पहले हुआ था। महापाषाण कब्रों में लोहे और औजारों के हथियार बड़ी संख्या में मिले हैं। इसके बारे में तुम अध्याय चार में पढ़ चुके हो। करीब पच्चीस सौ वर्ष पहले लोहे के औजार के बढ़ते उपयोग का प्रमाण मिलता है। इसमें जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ी, जुताई के लिए हलों के फाल शामिल है। अध्याय पाँच में तुमने पढ़ा कि लोहे के फाल के इस्तेमाल से कृषि उत्पादन बढ़ गया। कृषि उत्पादन बढ़ाने के के लिए उठाए गए कदम। सिंचाई। समृद्ध गाँवों के बिना राजाओं तथा उनके राज्यों का बने रहना मुश्किल था। जिस तरह कृषि के विकास में नई औजारों तथा रोपाई महत्वपूर्ण कदम थे, उसी तरह सिंचाई भी काफ़ी उपयोगी साबित हुई। इस समय सिंचाई के लिए नहरें, कुएँ, तालाब तथा कृत्रिम जलाशय बनाए गए। औजारों की सूची में इन चित्रों के नाम चुनो। हंसिया, कुल्हाड़ी, सरसी। हंसिया, कुल्हाड़ी, सरसी। लोहे की ऐसी पाँच चीज़ों की सूची बनाओ जिसका प्रयोग तुम रोज करते हो। इस चार्ट में तुम्हें सिंचाई से आए परिवर्तन दिखाए गए हैं। खाली स्थान में सही वाक्य भरो। लोगों द्वारा परिश्रम किया गया। किसानों को लाभ मिला क्योंकि अब उत्पादन की अनिश्चितता घटी। कर अदा करने के लिए किसानों को उत्पादन बढ़ाना था। रा, राजाओं ने सिंचाई की योजना बनाई और धन खर्च किया। राजा को सेना, महल और किले बनवाने के लिए धन चाहिए। वे किसानों से कर लेते थे। कर अदा करने के लिए किसानों को उत्पादन बढ़ाना था। यह सिंचाई से ही संभव होगा। किसानों को लाभ मिला क्योंकि इसमें राजाओं की सिंचाई योजना बनाई, अधिक धन खर्च किया, किसानों को उत्पादन बढ़ाना पड़ा। आगे देख लीजिए, गाँव में कौन रहते थे?
इस उपमहाद्वीप के दक्षिणी तथा उत्तरी हिस्सों में अधिकांश गाँवों में कम से कम तीन तरह के लोग रहते थे। तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को वेल्ला, साधारण हरवाहों को उनवार और भूमिहीन मजदूर दास के कैडेसियर और अदिमई कहलाते थे। देश के उत्तरी हिस्से में गाँव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे, यानी कि यह पद अनुवांशिक था। ग्राम भोजक के पद पर आमतौर पर गाँव का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था। साधारणतः इसकी जमीन पर इसके दास और मजदूर काम करते थे। इसके अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण प्रायः प्रायः राजा भी कर वसूलने का काम इसे ही सौंप देते थे। ये न्यायाधीश और कभी-कभी पुलिस का काम भी कर सकते थे। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे, जिन्हें गृहपति कहते थे। इसमें ज़्यादातर छोटे किसान नहीं होते थे। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे स्त्री पुरुष जिसके पास अपनी ज़मीन नहीं होती थी, उसमें दास कर्मकार आते थे, जिन्हें दूसरों की ज़मीन पर काम करके अपना जीवन चलाना पड़ता था। अधिकांश गाँवों में लोहार, कुम्हार, बढ़ई और बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी होते थे। प्राचीन तमिल रचनाएँ। तमिल प्राचीनतम रचनाओं को संगम साहित्य कहते हैं। इनकी रचना करीब तेईस सौ साल पहले की गई थी। इसमें संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदुरै के कवियों के सम्मेलन में इसका संकलन किया जाता था। गाँव में रहने वाले वालों के जिन तमिल नामों का उल्लेख किया जाता था वे संगम साहित्य में पाए जाते हैं। आहत सिक्के। आहत सिक्के सामान्यतः आयत आयताकार और कभी कभी वर्गाकार या गोले होते थे। ये या तो धातु की चादर को काटकर या धातु के चपटे गोली गोलिकाओं से बनाए जाते थे। इन सिक्कों पर कुछ लिखा हुआ नहीं था, बल्कि इस पर कुछ चिन्ह ठप्पे से बनाए जाते थे, इसलिए इन्हें आहत सिक्के कहलाते हैं। ये सिक्के उपमहाद्वीप के लगभग अधिकांश हिस्सों में पाए जाते थे हैं और ईसा की आरंभिक सदियों तक ये प्रचलित प्रचलन में रहे। सिक्के पुरातत्वविदों को इस युग में हजारों सिक्के मिले हैं। सबसे पुराने आहत सिक्के थे जो करीब 500 साल चले। इनका चित्र नीचे दिया गया है। चांदी या तांबे के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत करके बनाए जाने के कारण इन्हें आहत सिक्के कहा जाता था। आहत यानी इस पर हथौड़े से प्रहार करके या कुछ से पत्थर से। विनिमय के अन्य साधन। संगम साहित्य की इन छोटी सी कविता को पढ़ो। खेतों के सफ़ेद धान गाड़ियों पर लादे जा रहे हैं। नमक के लिए लंबे लंबे रास्ते चांदनी सी सफ़ेद रेत पर परिवार को समेटे कहीं पीछे टूट न जाएँ। शहरों के नमक के सौदागरों के यूँ चले जाने से सिर्फ सन्नाटा रह जाता है। समुद्र के किनारे नमक का बहुत ज़्यादा उत्पादन होता था। व्यापारी किस चीज़ से इसका विनिमय करते हैं? ये किस तरह का यात्रा कर रहे हैं? नगर अनेक गतिविधियों के केंद्र।
अक्सर नगर कई कारणों से महत्वपूर्ण हो जाता, हो जाते थे। उदाहरण के लिए मथुरा को देखो, यह पच्चीस सौ साल से भी ज़्यादा समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो रा, मुख्य रास्तों में स्थित है। इसमें एक रास्ता उत्तर पश्चिम से पूरब की ओर, दूसरा उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाला था। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी। इसमें अनेक मंदिर थे। आसपास के किसान तथा पशुपालक शहर में रहने वालों के लिए भोजन जुटाते थे। मथुरा बेहतरीन मूर्ति मूर्तियाँ बनाने का केंद्र था। लगभग ढाई सॉरी दो हज़ार साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बन गई। इसके बारे में तुम आगे आगे पढ़ोगे। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर है। यह कृष्ण भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। मथुरा मथुरा में प्र, प्रस्तर खंडों तथा मूर्तियों पर अनेक अभिलेख मिले हैं। आमतौर पर ये संक्षिप्त अभिलेख हैं जो स्त्रियों तथा पुरुष पुरुषों द्वारा मठों या मंदिरों के लिए मंदिरों को दिए जाने वाले दान का उल्लेख करते हैं। प्रायः शहर के राजा, रानी, अधिकारी, व्यापारी तथा शिल्पकार इस प्रकार के दान करते थे। उदाहरण के लिए मथुरा के अभिलेख में सुनारों, लोहारों, बुनकरों, टोकरी बुनने वाले, माला बनाने वाले इन और इत्र बनाने वालों के उल्लेख मिलते हैं। मथुरा के लोगों के व्यवसायियों की एक सूची बनाओ। एक ऐसे व्यवसायी का नाम बताओ जो हड़प्पा में नहीं था। शिल्प तथा शिल्पकार। उत्तरी काले चमके पात्र। ये एक कठोर चाक निर्मित धातु की एक तरह दिखने वाला दिखने वाला तथा चम चमकदार काली सतह वाले पात्र है। इसे बनाने के लिए कुम्हार मिट्टी के बर्तन को भट्टों पर उच्च तापमान पर रखते हैं, रखते थे, जिससे परिणाम स्वरूप इन बर्तनों की बाहरी सतह काली हो जाती थी। इस पर एक पतली काली लेप भी लगाई जाती थी, जो इस बर्तन को शीशे जैसी चमक प्रदान करता था। पूरा स्थलों के शिल्पों के नमूने मिले हैं। इसमें मिट्टी मिट्टी के बहुत ही पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं, जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है, क्योंकि ये ज़्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं। ध्यान रहे कि अन्य दूसरे शिल्पों के अवशेष नहीं बचे होंगे। जैसे कि विभिन्न ग्रंथों से हमें पता चलता है कि कपड़ों का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण था। उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरै इसके प्रसिद्ध केंद्र थे। यहाँ स्त्री पुरुष दोनों काम करते थे। अनेक शिल्पकार तथा व्यापारी अपने अपने संघ बनाने लगे थे, जिन्हें श्रेणी कहते थे। शिल्पकारियों की श्रेणियों का काम प्रशिक्षण देना, कच्चा माल उपलब्ध कराना तथा तैयार माल का वितरण करना था, जबकि व्यापारियों की श्रेणियाँ व्यापार का संचालन संचालन करती थी। श्रेणियाँ बैंकों के रूप में काम करती थी, जहाँ लोग पैसा जमा रखते थे। इस धन का निवेश लाभ के लिए किया जाता था। उससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वाले को लौटा दिया जाता था या फिर मठ आदि धार्मिक संस्थानों को दिया जाता था।
सूत काटने और बुनने के नियम। ये नियम अर्थशास्त्र के हैं। अध्याय शास्त्र में अर्थशास्त्र का उल्लेख किया गया है। इसमें वर्णन किया गया है कि किस प्रकार एक विशेष पदाधिकारी को देखरेख में कार, कारखानों में सूत की कताई और बुनाई की जाती थी। ऊन पेड़ों की छाल, कपास, पटुआ तथा सन को तैयार करने के लिए कामों में विधवा विधवाओं, सक्षम असक्षम महिलाओं, भिखुनी, वृद्ध वेश्याओं, राजा राजा की अवकाश प्राप्त दासियाँ, सेविकाओं और अवकाश प्राप्त देवदासियों को लगाया जा सकता है। इन्हें उन्हें इनके काम के गुणवत्ता और के अनुसार परिश्रम देना चाहिए। जिन महिलाओं को बाहर निकलने की अनुमति नहीं है, वे अपनी दासियों को भेजकर कच्चे माल को मंगवा सकती है और फिर तैयार माल उन्हें भिजवा सकती है। वे औरतें जो कारखानों तक जा सकती है, उन्हें अपना माल कारखाने तक तर तरके ले जाना पड़ता था, जहाँ उन्हें परिश्रम मिलता था। इस समय माल को अच्छी तरह जांचने के लिए रोशनी रहती थी। अगर निरीक्षक उस औरत की तरफ़ देखता या इधर उधर की बातें करता तो उसे सजा मिलनी चाहिए। अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा। इसके लिए उसका अनूठा अंगूठा भी काटा जा सकता है। उन महिलाओं की सूची बनाए जिन्हें निरीक्षक नियुक्त कर सकता था। क्या काम करने के दौरान महिलाओं को मुश्किलें झेलनी पड़ती थी? सूक्ष्म निरीक्षण अरिकामेडु। अभिलेखित मिट्टी के बर्तन कई बर्तन बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं। प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसलिए इसे तमिल ब्राह्मी अभिलेख भी कहा जाता है। अरिकामेडु अरिकामेडु ढूंढो मानचित्र सात में। लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिकामेडु एक पतन था। यहाँ दूर दूर से आए जहाज़ों के सामान उतारे जाते थे। यहाँ ईंटों का बना एक ढांचा मिला है जो संभवतः गोदाम रहा होगा। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं। इसमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे। इसमें दो तरफ़ से पकड़ने के लिए हत्थे लगे हैं। साथ ही यहाँ एरेटाइन जैसे मुहर लगे लाल चमकदार बर्तन भी मिले हैं। इसे इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। इसे मुहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर रखा जाता था।
कुछ बर्तन ऐसे भी मिले हैं जिसका डिजाइन तो रोम रोम का था किंतु यहाँ बनाए जाते थे। यहाँ रोमन लैंप, शीशे के बर्तन तथा रथ भी मिले हैं। साथ ही छोटे छोटे कुंड मिले हैं जो संभवतः कपड़े की रंगाई के पात्र रहे होंगे। यहाँ पर शीशे और अर्ध बाहुल्य बहुमूल्य पत्थरों के मनके बनाए बनाने के लिए पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। रोम के साथ सम, संबंध दर्शाने वाले साक्ष्य की सूची बनाओ। एक यूनानी नाविक द्वारा दिया गया विवरण। बेरीगाजा भरूच की भरूच का यूनानी नाम की कहानी। बेरीगाजा भरूच का यूनानी नाम था, भरूच। बेरीगाजा की संकरी खाड़ी में समुद्र से आने वालों के लिए नाव चला पाना बहुत मुश्किल होता है। राजा के द्वारा नियुक्त कुशल और अनुभवी स्थानीय मछुआरे ही यहाँ जहाज ला सकते थे। बेरीगाजा में शराब, तांबा, टीन, सीसा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्के का आयात होता था। हिमालय की जड़ी बूटियाँ, हाथी दांत, गोदाम, कार्निलियन, सूती कपड़ा, रेशम तथा यहाँ के निर्यात किए जाते थे। राजा के लिए व्यापारी विशेष उपहार लाते थे। इसमें चांदी के बर्तन, गायक, किशोर, सुंदर और औरतें, अच्छी शराब का उत्कृष्ट महीन कपड़े शामिल थे। बेरीगाजा से आयात और निर्यात होने वाली चीज़ों की सूची बनाओ। दो ऐसी चीज़ें बताओ जिसका उपयोग हड़प्पा युग में नहीं होता था। व्यापार और व्यापारी। तुमने उत्तरी काले पॉलिश वाले बर्तनों के बारे में पढ़ा है। ये खूबसूरत बर्तन खास तौर पर इनकी कटोरियाँ तथा थालियाँ इस महाद्वीप के अनेक पुरास्थलों से मिले हैं। सवाल उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुँचे होंगे। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जहाँ से ये बर्तन बनते थे वहाँ से व्यापारी इन्हें ले जाकर अलग अलग जगहों पर बेचते थे। दक्षिण भारत सोना, मसाले, खास तौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। व्यापारी इस सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। इससे अंदाज़ा लगाया जाता था कि उन दिनों रोम के साथ बहुत अच्छा व्यापार चलता चल रहा था। क्या तुम बता सकती हो कि ये सिक्के भारत कैसे क्यों पहुँचे होंगे? व्यापार से जुड़ी एक कविता। व्यापार के प्रमाण हमें संगम कविताओं से मिले हैं। नीचे दी गई कविता में पूर्वी समुद्र तट पर स्थित पुहार पतन पर लाए जाने वाले माल का विवरण मिलता है। समुद्री जहाज पर लाए गए तेज तर्रार घोड़े, गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ, हिमालय से मिले रत्न और सोना, दक्षिण की पहाड़ियों से चंदन की लकड़ियाँ, दक्षिण सागर के मोती और पूर्वी सागर के मूंगे, गंगा और कावेरी की फसलें, श्रीलंका से आए खाद्यान्न, म्यांमार के बने मिट्टी के बर्तन और दुर्लभ कीमती आयात। कविता के उल्लिखित चीज़ों को एक सूची बनाओ। क्या तुम बता सकते हो कि इन चीज़ों का उपयोग किस लिए किया जाता होगा? व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते खोज निकाले। इसमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे तो कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। नाविक मानसूनी हवा का फायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्दी पूरी कर लेते थे। वे अफ्रीका अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट से इस उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुँचना चाहते थे, जो दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था। समुद्री तटों के लगे राज्य। उपमहाद्वीप के दक्षिणी भाग में बड़ा तटीय प्रदेश है। इसमें बहुत से पहाड़, पठार और नदी के मैदान हैं। नदियों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है। मैदानी इलाकों में तटीय इलाकों के सरदारों और राजाओं के पास धीरे धीरे काफ़ी संपत्ति और शक्ति आ हो गई होगी। संगम कविताओं में मुवेंदर की चर्चा मिलती है। यह एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ तीन मुखिया है। इसका प्रयोग तीन शासकों परिवारों के मुखियाओं के लिए किया जाता है। ये थे चोल, चेर, पांड्य, जो करीब तेईस सौ साल पहले दक्षिण भारत में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। इन तीनों मुखियाओं के अपने दो सत्ता केंद्र थे। इसमें से एक तटीय हिस्सा और दूसरा अंदरूनी हिस्से थे। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत मुख्य प्रमुख थे। एक चोलों का पत्तन पुहार या कावेरीपट्टनम, दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरै थी। ये मुखिया लोगों के नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। कभी कभी ये सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे और आसपास के इलाकों से शुल्क वसूल कर लाते थे। इसमें से कुछ धन वे आपस में पास रख लेते थे, बाकी अपने समर्थकों ना, ना, नाते रिश्तेदारों, सिपाहियों तथा कवियों के बीच बांट बांट देते थे। अनेक संगम कवियों ने उस मुखियाओं की प्रशंसा में कविता लिखी है जो उन्हें कीमती जवाहरात, सोने, घोड़े आदि, रथ, सुंदर कपड़े दिया करते थे। इस इसके लगभग दो सौ वर्ष बाद पश्चिमी भारत मानचित्र सात में में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ा। सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा गौतमीपुत्र शातकर्णी था। उसके बारे में हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री द्वारा दान किए गए अभिलेख से पता चलता है। वह और उस अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणी पथ के स्वामी कहे जाते थे। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता होता है। पूरे दक्षिणी क्षेत्र के लिए यही नाम प्रचलित था। श्री शातकर्णी ने पूर्वी, पश्चिमी तथा दक्षिणी तटों पर अपनी सेनाएँ भेजी। क्या तुम बता सकती हो कि श्री शातकर्णी तटों को नियंत्रित क्यों करना चाहता था? रेशम मार्ग और कुषाण। कुछ शासक इसके बड़े बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे, क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उन्हें कर, शुल्क और तोहफे तोहफों में जरिए लाभ मिलता था। इसके बदले ये शासक व्यापारियों को अपने राज्य से गुजरने वक्त लुटेरों के आक्रमण से सुरक्षा देते थे। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे।
करीब दो हज़ार साल पहले मध्य एशिया तक पश्चिमोत्तर भारत पर इसका शासन था। पेशावर, मथुरा इसके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र था। तक्षशिला भी इनके ही राज्य का हिस्सा था। इसके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ के जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुँचता था। कल्पना करो, तुम्हारे पास कोई पांडुलिपि है जिसे एक चीनी तीर्थयात्री अपने साथ ले जाना चाहता है। उसके साथ अपनी बातचीत वर्णन करो।